कि तेल की कीमते लगातार क्यों बढ़ रही है और केंदर सरकार राज्य सरकार इस पर लगाम क्यों नहीं लगा पारी क्या सबसीडी को खत्म करना भी काफी जरूरी है इस पर बाचीत करने के लिए तमाम मेमान हमारे साथ मौजूद है रिशक तेवारी है नेता बीजेपी संजय गुपता है नेता कॉंग्रेस प्रवीन भारतिय जी है समाज से भी है एके मिश्रा जी है राजनितिक विशलेशक और अमित पहलवान जी है समाजी कारिकरता आप सभी का भगवस्वागत और साथी जन्टा जनादर्द भी हमारे साथ है जन्टा से लाहत में लोगों को रहात भी मिलना चाहिए अर्थवेवस्था मैं आँगा चलिया अर्थवेवस्था वह भी सब लोग सब लोग कर मैनुफेक्टरिंग करके एक्सपोर्ट करने से होती है इंडिजीनस अगर आप टैक्स जो है कलेक्ट कर रहे हैं अपने पब्लिक के उपर टैक्स ज्यादा से ज्यादा लगा रहे है तो यह अर्थवेवस्था का रियल ग्रोथ नहीं होता है ठीक है आपकी GDP ग्रोथ कर रही है आपको अर्थवेवस्था ब्रोथ करनी है तो ऐसे चीजों से करिए जिसको कि आप एक्सपॉर्ट करते हो मैनुफेक्टर करके ऐसी चीजों को नहीं कि जिनको आप इंपोर्ट कर रहे हो साओधी अरेविया वगरह जिन चीजों को एक्सपॉर्ट है उससे वह पैसा कमा आप क्या कर रहे हैं आप अपने आप देश की जंदा के ऊपर टेक्स लगा रहे हैं ये सामनतवादी सरकार है कि देश का भला करने वाली सरकार है दूसरे मुद्धों में ये बहुत अच्छे हो सकते हैं लेकिन पैट्रोल की प्राइस के लिए अगर मैं देखू तो इन्हों अपनी देश की एकोनॉमी को पूरा पोलेटिकल एकोनॉमी में कनवर्ट कर दिया पैसे इकर्थे करो और उनी पैसों का यूद चुनाओ के छह महीने पाले ब्यूटिफुल तरीके से मैनुपुलेट करके फ्री में जो है आप लोगों को दे दो ताकि हम दुबारा सरकार बना देखें आसिफ मैं आपको बताना चाहूंगा 30 रूपा एक लीटर जो है लगबा का कॉस्ट आती है और उसके बाद 80 रुपए 75 रुपए में बिखता है तो आप समझ सकते हैं तीन परामीटर्स में मैं आपके इसके आंसर को पूरा एनलाईज करना चाहूंगा आपके क्वेस्टन को पहली चीज़ यह देखें अगर पेट्रोलियम और प्रोड़क्ट के को यह गवर्मेंट डील कैसे कर रही है उसके मेकनीजम को देखा जाए मोडस ऑपरेंडी को दे नीचे एक लाइन लिखी है प्राइसे जार सब्जेक्ट टू चेंज बिदाउट एनी प्रायर इंफोर्मेशन ऑफ एनी परसान और कस्ट्रमर वही हो रहा है रोज पेट्रोल के दाम चेंज हो रहा है दूसरी चीज मैं आपको यह बोलना चाहूंगा कि हमारे माननी प्रध छाहिए कहीं से भी प्रॉफिट चाहिए तो इस चीज के लिए मँनी मोदी जी को पूछे मुझे मुझे खतम कर लेनी एक पॉइंट और है एक पोइंट और है एक प्ते के एक नया कॉंसेप्ट है जो यह पेट्रोलियम की प्राइस बढ़ लगई है इसके कारण एक नया व पूरी देश की एकोनोमी को हाई जैक करके कैसे अपने पॉलिटिकल बेनिफिट को साधा जाए यह पॉलिटिकल एकोनोमी हो गई अगर आगर राजनितिक फाइदे के लिए सब कुछ हो रहा लेकिन अगर आम जनता नाराज होगी तो फिर उसका क्या पाइदा है वोट तो आम जनता सही लेना अरे साहब आप देखते हैं इनको डेमेज कंट्रोल करना बहुत अच्छा आता है आम जनता नाराज हो इनको पता वाकही में मोदी जी ने जो बोला कि बाई मैं एक गुजराती बनिया हूं उसके इसाब से एकड़म परफेक्ट है यह वही काम कर रहे है गौर्मेंट की पहला पहली प्रारियोर्टी होनी चाहिए वेलफेयर वेलफेयर ना होके प्रॉफिट बेकिंग हो गई है बिल्कुल इसके दाम आगे बलेंगे तो आम आदमी भी आम आदमी भी जो है वह फरक पढ़ेगा उद्योग पर भी फरक पढ़ेगा हर कोई से प्रभावित होगा वक्त चोटे से ब्रेक का है ब्रेक के उस पार भी चर्चा हमारी जाली रहेगी आप बने रहे हैं असिप देखें एको लोगों में खुशाली आते हैं चीजें सस्ती होती है महाई कम होती है इनका मुद्रा कोस्तों परणा एगट वांगाए एक लाएक ला ना की माट बिछान होते हैं कि देश में कुशहाली प्राइसेस कम हो वो कुछ नहीं है यानि इकोनोमी बढ़ रही है और देश की प्रॉब्लम भी बढ़ रही है यही देखिए यही तो बीजेपी बहुत अच्छे तरीके से कन्विंस कर रही है लोगों को देखिए बिहार में चानक के टाइम पे जो घनानंद एक जो राजा थ में सबसे बड़ा इकोनोमी ग्रो करने का पैरामीटर है कि प्रजा की जेब भरी रहे है उसको सहुलीत मिले यहां सरकार डिफिनिटली ग्रो कर रही है उसका खजाना भर रहा है लेकिन आप लोगों से पूझे कि एक पर कैप्टा इंकम बड़ी की नहीं बड़ी डालर के रूपया कितना स्ट्रॉंग हुआ मांगाई पर कितना रहा इन्हों ने रोक लगाया यह दिखे यह विरोधावास या तो हटा दें यह माल लेकि ठीक है हम जंता से यह सूडो क्रोथ में इसको बोलता हूं जूटा क्रोथ है सरकार को कम से कम आम जंता के लिए ही करना है आप करें कि सरकात को तो चला फाइदा हो जागा लेकिन आम जंता को तो नुक्सान होगा चोटे दोग चलना उनको नुक्सान होगा क्या उससे अर्थवयस्ता पर फरक ने लगता है आसिए मैं आपको बता हूं हमेशा किसी भी देश की गौवर्मेंट ऐसे चीज़ों की प पेट्रोल है यह सोर्स ऑफ इनर्जी है अगर पेट्रोल और डीजल कम होगा तो पूरी एकोनॉमी को बूस्ट मिलेगा ट्रंस्पोर्टेशन कम होगा अगर आपने इनर्जी के सोर्सेस के दाम बढ़ा दिये तो आपकी कॉस्ट इतनी बढ़ जाएगी कि आप अगर पेट्रोल और डीजल के दाम कम भी रखें तो फिर आर्थ वियुस्था के बेहतर के लिए क्या विकल्प होंगे सरकार नहीं बहुत है देखें मैं आपको बोलता हूं इस गौर्मेंट की शुरू में सारी यूजना बहुत अच्छी थी मेक इन इंडिया से में बहुत बढ़ा सकते हैं और जनता को उतना आसर नहीं होगा वहां नहीं करना है पेट्रोल पे दाम आप इसलिए बढ़ा रहा है क्योंकि जनता मच्बूर है वह उसको जहले गे जहलेगी उसको पे करना है तो इसको एक पाई-चार्ट बना के सारे सेक्टर से आप कलेट करिये आप टेक्स कलेक करिये आपने जो अभी ये नया जीस्टी सिस्टम लाया है कैसे इंप्लीमेंट हो रहा है आप उसको प्रॉपर इंप्लीमेंट करिया हम चोरों के साथ गड़ बंदर नहीं करते हैं अभी किसानों की अगर इनको फिक्र है आज ये स्थिति आ गई कि सारे चोर मि किसान विरोधी है किसान के लिए कुछ नहीं किया वर्तमान सरकार ने कुछ नहीं कर रहे हैं पक्ड़ रहा एक पकड़ोंगे बताओं आप पकड़ोंगे इसने बड़े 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 सब लोग पड़े हुए जिन्हों ने चोरी किया एक को भी आप अदमी से आप रिकवरी नहीं करवा पा रहे हो इतने भगोडे हैं देश के एक पैसे की रिकवरी आप नहीं करवा पारे हो सरकार के परती आक रोज दिखा देना आप अदमी से आप रिकवरी आप करवा पाए हो आप बोलने दोगे जंदा को सत्य को सामने लाने दो अगर आप आप क्या सत्य यह है आप तो आपी को बिल्कुल आपको देखा आई आसी भाई यह जो सत्तर साल चोरी किये वो तो ना बोलें जो सत्तर साल चोरी और डकेटी किये वो चुप रहे हैं जो जो चोरी किये मजबूरी सरकार की करने के लिए एक पूरा का पूरा खाका तयार किया था पाई चार्ट कि हम अपना खजाना कहां से भरेंगे उसमें सबसे पहले इन्होंने मेक इंडिया लांच किया साल उससे खुद इन्हें ने तमाशा किया मुझे लगता है उन्धा फेल हो गया मेक इन इंडिया से रहें! बाकि इन्होंने जीयास्ति वगर हो टैक्सेशन के लिए जो भी चीजे लाई उससे उतना रीवेन्यू नहीं आ रहा है तो रेंडिल जनेरेट करने के लिए पेट्रोलियम प्रोड़क्ट है ना वह एक जगलर बेन है मतलब आप उसको पकड़ लो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है टेक्स बढ़ा दो प्राइस बढ़ा दो रेवेन्यू आटोमेटिकली जनरेट हो जाएगा 3.7% पूरे GDP में जो है रेवेन्यू पेट्रोल का ज तुनेंगे जो बेहत मजबूरी एजनता की और जिससे मल्टी लेयर इनको फैदा हो जैसे पेट्रोल हो गया डीजल हो गया एक बार पेट्रोल डीजल पर इन्होंने दाम बढ़ा है सारी चीजों के दाम ट्रांस्पोर्टेशन के सब बढ़ गए सब के दाम बढ़े यही तो गॉर्मेंट को समझाने वाली बात है जो समझ नहीं रही है उनको तो किवल अपना ख़जाना भर के प्रोथ दिखाना है यह गौर्मेंट की मजबूरी है सुनिए कुछ लोगों ने अपनी मांसिक्ता बना ली है कि मौझूदा सरकार को घेरो और अपनी राजनीती रोटी से को यह यह कुछ लोगों ने जब आप बिपक्ष पहले आप सबस्टीडी देंगे और दो महीने पहले पूरे देश में आप सबस्टीडी देंगे यह प्राइबेट लिंटेड कंपनी की तरह आपकी सरकार भी आप कर रही है आप कुछ चोर है और कौन चोरों का साथ है तबी तो सवाल यह पूछा जा रहा है मेकिन इंडिया से रेवेन्यू नहीं आ रहा है GST से नहीं आ रहा है MSME से नहीं आ रहा है जड़ता की सिहत खराब हो गई पेट्रॉल और डीजल के दाम बढ़ा कर और आपके नेताओं में और मंत्रियों में फिट्नेस कॉम्पटिशन चलना जड़ता परशान आप फिट्नेस कॉम्पटिशन नहीं मैं इस दोनों बाथ को लेकर आप मैं आपसे भी निवेद दन करुha मीडिया वी निवेदन करुखा की दोनों मुद्दे को आप एक साथ इस तरह समेलित ना करें क्योंकि इक्वाइर, बिल्कुल मुत्हाय मैं अगर अगर, रॉम, जल रहा था और नीरो सौ रहा था, रॉम जल रहा था, और नीरो सौ रहा था, पेट्रॉल में आग लगी है, और इनके मंतरी लोग, फिट्नेश, अब टिस इतने कुछेंट फ़टन clase है, तो हुसका जबात मुझे द बीजेपी प्रादेश अगर कोई फीटिनेस की बात करता है तो घरता प्रीट है कि नहीं है यह गटर आप आप यह बाते पैट्रोलियूम मिनिस्टर करते तब आपके कोश्चन जाहिज नहीं यह बात वो मिनिस्टर कर रहा है जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर हो सेकंड आपके सारे एंकाउंटर फर्जी है इनके गरीम किसाद को मारे असित देखें मैं आपको बताओं तीन साल पहले प्रदान मंत्री मोदी जी ने एक वाक के बोला था और बड़ा गवरवानवित हुआ था उसको सुनके उन्होंने बोला था कि हमारा यूथ जब माउस को घुमाता है तो पूरी दुनिया को नचाता है मुझे आज ऐसा लग रहा है कि वो जो माउस है चुहा है वो आज जाकर के कहां मिल रहा है खोदा पहाण निकली चुहिया अब यह बोल रहा है कि जी दो करोड़ इंप्लाइमेंट नहीं होगा पकोड़ा तलो यूथ के सामने प्रॉब्लम यह कि पकोड़ा तलने की दुकान भी हम कैसे करें जब सिलेंडर इतना मांगा हो गया है तो वह चुहा गुमन देख अब वो जनता का हक है किसे सर पे चलाना है किसे जमीन कोई सही दिशा में नहीं जा रहे है पेट्रोल की प्राइसेज या क्राइसिस को मेंटेन करना है बहुत इंटीग्रेटेड एप्रोच चाहिए और सारे सेक्टर पे एक्वल मैनुफेक्टरिंग को आप बढ़ाईए ए दीजल के दाम इतने जादा होंगे देखे सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अच्छे दिन का जो वादा था वो निरंतर हम पूरा करने के प्रयासरत हैं और हम कर भी रहे हैं जहां तक महंगाई की बात है और जब आप कंप्रेजन करते हैं यूपिय की तो उस वक्त महंगाई ना केवल से पेट्रोल की नीती पे थी बकायदा आप जैनली जो खाने पीने की समान हुए और भी बहुत सारे एक्साइज एटम से जिस पे महंगाई थी पेट्रॉल डीजल के दाम लगातार बारवे दिन बढ़ गया क्यों नहीं कंट्रॉल सरकार कर पारी यह क्या सरकार के बाहर कंपनियां हो गई बिल्कुल नहीं सरकार इस पे बहुत ही गंभी रूफ से सोच रही है और जैसा कि आपने देखा था हमारे जो पेट्रॉलियों मिनिस्टर हैं उन्होंने बोला था कि एक जिम्मदारी लेनी बात होती है जो सरकार इस पे सो करते देना चाहूंगा अगर कोई इंसान घर चलाता है और घर में कोई आपदा विब्दा आती है तो उससे भाग खड़ा होना और उसका निदान देना दोनों में फर्क होता है तो हमारी सरकार यही कह रहा है वही कह रहा हूं चार साल हो गए चार साल में बहुत चीज़े प्रभावित होता है भुलाई प्रभावित होती है अना आज के दाम बढ़ेंगे मैं यह कहना चाहूंगा कि पेट्रोल डिजर डिरेक्ट या इंडिरेक्ट सबके जब पर जरूर डालता है ठीक लेकिन मैं जो कहना चाहरा हूं कि अगर घर में आपदा विब्दा आई तो उस पर नियत पर सवाल उठना चाहिए कि आप उसका सॉल्वीशन दे रहे हैं या उसके खिलाब शीप आप एक्सक्यूज दे रहे हैं हम सॉल्यूशन की और जा रहे हैं कहा सुलूशन जा रहे हैं को बैठक भी बुलाई गई चार साल हो गए चार साल में हमने बहुत कुछ कि उसके बाद रेट बढ़ाए ठीक है तो आपकी अगर द्रिश्टी के लिए रहेगी कि वह क्यों दाम बढ़ा रहे हैं तो मुस्पॉइंट अभी उसे देख रहे हैं जनता यह जानती है कि पेट्रल और डीजल के दाम आसमान चूर है आग उनको रहात देंगे उसी से आप गलत मुद्ध उटनों ले रहे हैं वीपक्ष आप रहात दीजिए और रहत होना चाहिए रहात हम देंगे तक दिस्टी के बात कहीं है जो महंगाई आपके दोर में थी वह महंगाई इस दोर में है और विपक्ष रख पाया चीतरे से बात आप भी कोशिच कर रहे हैं मुझे मुझे आपकी बात पर इतराज है सर इतराज इसलिए कि आप कह रहे हैं कि महंगाई की दोर पर आ रहे हैं आप देखिए कि जब 148 डॉलर परती बैलर रेट था कुरूर का पूरे विश्व में तब भी इतने रेट नहीं हुए जितने भारतियंता पार्टी ने कर द देख्चे दिन की ये सारा पैसा जंता का खा गए हैं और ये गरीब जंता को लूट के खा गए हैं और आज ये पैट्रोल के इंदर लगातार बारवे दिन आजी रेट बढ़ रहे हैं इंको शरम नहीं आ रही हैं जनता की फिक्र किसको है तेल के दाम या महंगाई उस वक्त भी थी यूपिय के दौरान महंगाई अब भी है लेकिन यूपिय कहती के अंतरराश्टी इस तर पर कच्छे तेल के दाम इतने तो नहीं है जितने इन्होंने बढ़ा देखिए ऐसा है मैं पहले तो जो है भारति जनता पालिटी की जो केंद्र में सरकार है उस सरकार को यह दियाद दिलाना चाहता हूं कि जब वो विपक्ष में हुआ करती थी तो एक रुपया कुछ पैसे बढ़ने पर वो जो है मुद्दा बना करके आंदोलन और सड़कों पर उतर जाया करते थे कारिकरता लेकिन जो पादे उन्होंने घोशना पत्र में कहें थे कि ब्रश्चाचार मिटाएंगे महंगाई को कम करेंगे लेकिन आज वर्तमान इस्तिती में लगता है कि उन मुद्दों को दोगने रफ्तार से बढ़ावा इन सरकार ने दिया है पैट्रॉल की अगर हम बात करें डीजल की हम ब या पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करूँ तो है क्या पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी अच्छे नहीं है तो इसलिए अपना निजी बहान हम लोगों को यूज करना पड़ रहा है तो आज भारतिये जनता पायर्टी की जो सरकार है वो महंगाई को कम करने में विफल साबित हुई है और सामाजी करकरता होने के नाते यही कहूंगा कि प्रधान मंत्री जी को सद्वुद्धी दे और इस महंगाई पर और किसानों के बारे में जरूर सोचे आप देखे हैं हमारा खासकारिकरम आज का मुद्धा हम मौजूद है उत्तरप्रदेश के नोडा के सेक्टर 15 में और बात कर रहे हैं पेट्रॉल और डीजल के जो दाम लगातार बढ़ रहे हैं आज बारवे दिन में भी दाम बढ़े पेट्रॉल और डीजल के दाम आसमान चूँ रहे हैं लेकिस्ट्रकार इसको रोकर में नाकाम साबित हो रही हैं आमजलता काफी ज़ादा परशान हैं विपक्ष छेसरस को उतर कर गुरोध प्रदर्शन कर रहा है विपक्षा कहना कि सड़क से लेकर सदन तक हम इस सरकार का घेराव करेंगे जब तक राहत नहीं मिलेगी और सरकार कह रही है कि हम राहत के बारे में सोच रहें लेकिन आम जंता का कहना कि उसको तोरंत जो है वो कारवाई चाहिए और इससे राहत चाहिए हमार साथ तमाम लोग माठीद है अजी जी क्या लग रहा है आपको क्या सरकार की मजबूरी है तेल के दाम बढ़ाना आसिब जी में पंक्ति के साथ अपनी बात के हूँगा कि ना हिंदू की बात कर ना मुसल्मान की बात कर आज भूका है इंसान तु निवाले की बात कर चाहे कोई पा अंग्रेश के समय में भी लंबे समय अने को गोटाला हुए मैं किसी पार्टी की बात नहीं करता मैं समागे पैट्रोल डीजल के दाम की बात कर रहा हूं आज पैट्रोल की स्थिति वाकई एक जो अचान जग आच्छी जनक बढ़ गई है इसका वाकई आम जनता के अंदर गलत मेसिज है मोदी जी से लोगों को बहुत उम्मीद थी उनको एक युकपुर उसके रूप में मानपुर उसके रूप में लोग देख रहे थे और एक आस लगा के बैठे थे लेकिन कहीं ना कहीं आज लोगों के अंदर एविश्वास की मात्रा बढ़ती जा रही है जिसका कारण है डीजल और पेट्रॉल दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है मैं बिल्कुल सभी नेताओं से भी अपील करूंगा पार्टेंटा पार्टियों के से कि आपकी इमेज पर बहुत ज्यादा फरक लग रहा है आपको पूरे हिंदुस्तान ने एक तरपा होकर बोट किया था अगर आज जनता का उसमें कोई भला नहीं होता और ऐसी चीज़ें दिन पर दिन बढ़ती रही तो वाकई पार्टी के लिए निंदनिये साबित होगा उसका परिणाम गलत दोजार उनाम बड़े खतरनाक आ सकते हैं और ये उमीद नहीं थी आसी भई में बात कहना चाऊंगा जो स्टेट्स men होते हैं वो next generation की सौसते हैं और जो real में गंदी politics करते हैं वो आने वाली चुनव की सौसते हैं जिदा लोगों की कोई फिकर नहीं बिल्कुल फिकर है फिकर है और इनके बाल बच्चों की भी फिकर है इसलिए मैंने नेक्स जनरेशन की बात कही है आज से पहले आज से पहले जब यूपीय की गौर्वर्मेंट थी और उस समय जब पेट्रोल और डीजल की दाम बढ़े थे लेकिन उस दाम बढ़ने के रीजन के पीछे मकसद क्या था किसी गरीब मा के घर में चुला नहीं पहुचा था किसी गरीब के घर में लाइट नहीं पहुची थी पहुंचे जी आप उजाला योजना निकाद के देख लो इतने लोग के घर पहुंचे आप उजाला योजना एक में डाल पेट्राल और डीजल के दाम बढ़ा कर सारा योजना आप जनता को यह आप जनता से कह रहा है कि हमें पैसे की जरूरत है जी नहीं मैं जनता से यह कहना चाहरा हूँ कि आप जिस सरकार पे विश्वास किये हैं वो एक अच्छी सरकार है और उस पे विचार गवर्मेंट अलेडी कर रही है तभी 21 भाजपा सासित राज्यों में वैट टेक्स हमने डिक्रीस करने को बोला है पेट्रोल पे क्यूं बोल बात को कि जिस तरह पिश्री बार चुनाव में आये थे हर चौक पे बोर्ड लगा था कि बहुत हुए पैट्रोल डीजल की मार अब की बार मोटी सरकार अब मैं पूछ रहा हूं क्या हुआ अब धक्का दोश्मोटी सरकार को मैं दूसरी बात कहना चाहता हूं जब भार भा मोटीस में क्या उतंक मचार का कौन वह पैसा खा रहा है कौन वह पैसा खा रहा है आप मुझे बटाएरे आपको나라 है अबड़ाना चाहता हुं दो सिलन्ड़ेते हैं तीषाल कौन बरेगा और आप मुझे बताएं सञ्रीं कर देते टेते ते जोर विधाना और इनको शर्म हरी है इनको शरम नियारी 12 दिन लगादार रेट बढ़ गए तब कहा कि हम इसको बैक बना रहे थाकि जब बहい दाम तब हम इसको बैक पताव की तरह यूज़ करेंगे तो मैं मोधी जी से खária चुड़ाओ का बैकाप बना रहे हैं तो हां तो हज बैद यह बाए इस पर कहते हैं तो भी अभूक बात है क्शनो Κाण होई बाइब सब्सक्राइब करके लेकित लेकल होणा है इसे क्वाइमन ंकुछ निकलेगा अपना दिमाग्स लगा क्युआूके जंता दसे बाड़ा गुष्ष्वा देखिए आम लोगों का घुस्टा आम लोगों का प्यार दोनों सरकार को ता है अगर आम जंता गुस्ता है तो उससे जाने और इसका विलम सोलुशन दे तो उस पे सरकार और लेडी वर्क कर रही है और मैं आपको स्वस्थ करता हूं आज मैं डिबेट कर रहा हूं नोड़ा सेक्टर 15 में आने आले एक हपते के अंदर आप फिर मुझे बुलाओगे साइड डिबेट करने के लिए और आप ही बोलोगे कि साइड के बढ़ते दामों पे सरकार बहुत ही कंभीर है और इस पे मैं आपको फिर क्या सब्सक्राइब देखिए ऐसा है इस सरकार ने आज इस पेट्रॉल और डीजल के दाम बढ़ने से जो देश का किसान है जो देश का किसान है वो किसान किसान बरबाद की कगार पर है और एक द है अंतर पेट्रॉल और डीजल में हुआ करता था आज मात्र आठ से 10 रुपे का अंतर रह गया है और किसान डीजल को खरीदते हुए में बड़ा हिचकता है उसको बहुत सारी समश्याओं का सामना करना पड़ रहा है जो किर्शी यंत्र हैं टक्टर टक्टर ट्रॉली या जो अभी वह योग करता है डीजल को चाहिए वह इंजन चलाने के लिए करें चारा काटने के लिए किसान करें आज किसान मौताज है उसके पास इतना धन नहीं है कि वह अपने खेती को कर सकता है उसके किसानों को भी खेती वाली करने में काफी आउंगा दिक्कत हो रही है लेक बहुत शोर सुनते थे जिसका पहलू में जो चीरा तो कत्रा एक हूं भी ना निकला जितना शोर मोदी जी ने बताया था जितनी योजनाय बताई थी और जितना भाइसा मेरे दिकर कर रहे थे भी मेक इंडिया फुलाना स्चार्ट अप इंडिया और ये इंडिया और वो बात करें चार साल में बहुत काम किया इंके मंत्री डिंगे आग रहे हैं मैं पूछना चाहता हूं मैं चलो उन बातों से अटके सीथे इस बात पर आऊँगा आप संजीद्गी से मैं एक बात कहना चाहता हूं कि आप मुझे आसिव भाई बताएं कि एक बार ऐसा बताएं क चाहिए और कल राहूल गांदी जी के नित्रत में कांग्रेस पार्टी संसत के उपर घराब कर रही है और जब तक यह प्राइज नहीं घटाएंगे जनता नहीं जोल रही है आपके साथ आप पेट्रॉल और डीजल के दाम बढ़ा कर थोड़ा पैसा घटा कर सकते हैं लेकि जनता को चोट करो और अपना माल भरो यह मानसिक्ता किसकी रही थी जनता ने देखा है अब बात करते हैं पेट्रोल की बढ़ते दामों पे ठीक है पेट्रोल की बढ़ते दाम कभी भी किसी भी सरकार के मानसिक्ता को नियत पर तब सवाल खड़ा करता है जब उसके लिए अ यह जब जब यूपिये सरकार थी जब आप यूपिये नहीं आगे आप तक तर रखने दीजे जनता के आगे जब जब इस चीज को देखते हुए मार्केट में उचाल और गिरावट आती है तो उसका सीधा अफर हर एक सरकार के उपर पढ़ता है हुआ को लिए ये तो यह तो यह तो यूपीय के दौरान में कह रहां यह को बहुत अपता चली चाहिए इस चली इस जी बड़ा एक बड़ा सवाल यह ए कि सीधा रहात रहात सीधी रहात जनता को मिलना चाहिए चीदी मैं आउगा सब करेंगे बाद कर रहा है पेट्रॉल और डीजल के बढ़ावे को लेकर यहां शोर काफी ज्यादा हो रहा है लेकिंगे फिर भी लोगों की बात समझने की कोशिश हम यहां पर कर रहे हैं सबसे अपील है कि अब अपनी बात सिर्फ कैमरे के सामेर रखे ताकि धेश की जनता सुन सके पेट्रॉल और डीजल के दाम जो बल रहे हैं उसको लेकर हम बाचीत कर रहा है क्या सरकार की ऐसी नाकामी है जिसको लेकर पेट्रॉल और डीजल के दाम सरकार कम नहीं कर पा रही ह क्या वास्तब में अंतराश्टी इस तर पर पेट्रॉल और डीजल के दाम कच्छे तेल के दाम जो है काफी जादा है जिसके चलते यह कंट्रॉल में नहीं है या फिर सरकार की नियत और नीती में यहाँ पर खोट है जब यही बीजेपी विपक्ष में बैठी थी तब यूपीय सरकार के उपर आरूप लगा रही थी कि इनको सरकार नहीं चलाना आती है अगर हमारी सरकार होगी तो पेट्रल और डीजल के दाम काफी जादा कम होंगे लेकिन अब उनी चीजों पे घिरती नजर आ रही है जिसमें एंडिये यूपीय सरकार को पिछली सरकार को घिरने में लगी थी तमाम पार्टियों के नेता हमारे साथ मौझूद है जड़ता हमारे साथ हमारे बीच मौझूद है एक बार फिर से सब का देखिए आज वर्तमान सरकार जो है वर्तमान समय में ना तो आम आदमी को कोई रहात है और जो 2014 में इन लोगों की घोशनाएं थी उस समय और आज के समय में इनकी करनी और कथनी में दोनों में अंतर है करनी और कतनी में दोनों में अंतर है इन लोगों ने अभी यहां BJP के परवक्ता कह रहे थे हमने सिक्षा पे इस स्वास पे तमाम मुद्दों पे काम किया है मैं एक सामाजी कर करता हूँ और पुरे उत्रप्रदेश का मैंने अभी साइकल से भर्मन किया था मुझे पता है कि सिक्षा का इस तर कितना अच्छा है मुझे पता है कि स्वास का इस तर कितना अच्छा है आज पेट्रॉल की बात हो रही है डीजल की बात हो रही है तो आज देश का गरीब किसान मजदूर पेट्रॉल और डीजल की इन बढ़ती लागातों से के बीच में पिस रहा है है क्या जब तक देश का किशान हुसाल नहीं होगा तब तक इस देश का विकास नहीं होगा देखे अहित लिए डीजल के दाम कम आशीव जी जितने प्यार औरन सालिंत असां के शात आमने in से टिकती है लोकतंत्र का मतलब जड़ता है अब इसलिए हम जड़ता के बीच आए अगर हम जनता को एक अच्छी सड़क देते हैं तो भी हम जनता की सोचते हैं अगर हम जनता की सोचते हैं अगर अच्छा वातावरन देते हैं तो भी हम से राज जैसे बीजे पीजी शासित जहां पर हस्पिटल की अच्छी व्यवस्ता उत्तर ब्रदेश से आज ख़बर आई है कि ठेले पर एक मिन अपर करेश बच्छी और अभी खबर आई उत्तर ब्र जहां जहां भी ऐसी कोई भी छोटी और बड़ी तुरूटी पाई गई है तुरंट उस पे एक्षन लिया गया है और इसी लिए मैं बता रहा हूं इसलिए जारखंड जैसे छोटे राज में हमने एम्स देने का काम किया जो पूर में किसी सरकार ने नहीं किया उसके बाद एक प्रफिये में आज सब्सक्राइब कोई बीशार क्सी बीमहले को फ्री में रेजिस्ट्री दियो आज सतक्व पता दे कोई सरकार किसी गरीब के घर चुला आप आप अच्छा आप यह जूट यह बोलने वाली सरकार है और जितनी बाते मेरे परवकता दोस्त के इस बोले से क कारवा क्यों लुटा हम यह पूछना चाहते हैं कि यह हालात और यह पैट्रोल जो अरे सुनिए ना वाई सब पेशन्स रिखिए यह लोग देख रहे हैं आपको चैनल पर देख रहे हैं आप कैसे भी कर रहे हैं ठीक है रहे हैं नहीं मेरी आप सुनिए ना बाता मैं आप से करना चाहता हूं कि आप यह मुझे बताएं कि यह जो रेट पहुंच गए हैं यह जो हालात हो गए हैं पैट्रोल के और जो बात आप कह रहे हैं आज किसान किसान सबसे ज़्यादा इससे ज़्यादा एफेक्टेड है आज यह देखिए कि इसके इंदर ट्रांस्पोर्ट के हमें कोई इतराज नहीं है हम कहना चाहते हैं कहां गया वो नायक कहां गई वो शुस्मा स्वराज जो चाती बीट के चौक पे नाच रही थी पैट्रोल के रेट के लिए आज क्यों नहीं नाचती है आज गरीब का दर्थ खतम हो गया है मैं पूछना चाहता हूं उस जो नहीं दिखाई दे रहा है मैं सिर्फी पिरवक्त हमारे भाइएं कि हमने भी अठारे राच जो मैं हमारे संक्टन कारिया करता है पुंत तरीका से मोधी जी को बोड दिया ता लेकिन मैं आप से सिर्फ यह बात जानना चाहता हूं कि उन पर वो कौन सा तरीका था कि जो पेट्रोल और डीजल के दाम पेट्रोल 45 और डीजल और भी उससे कम 45 रुपे करकर और आम जनता को सहुलित देंगे मैं यह जवाब मैं लेकिन आप बताई क्या टैक्स कम करना नहीं चाहिए क्या राज और केंसर मैं मैं मुझे अपनी दो लाइन में बात कम्लीट करनी है नहीं मिलती थी वह घर-ँट्रोठा रोपे अपनी चाहिएक मोधी जीए करने के तयार हुए यूजरा की बात है सोचा आहरा के यह यह टैक्स तो यूपाइब हो यह य marché तो यूपीय सरकार में भी हो रहा था धुष्ट क्यों मैं बता रहा हूं आपको मैं बता रहा हूं कि GST में आगर एक चीज बोलेंगे एक चीज बोलना चाहता हूं कि जब जब गरीवों के घर वननेग ना और जब गरीवों की रसोई की बात हो जाएगी तो भावनात्मक्चीजज हो जाएएंगी 열 जब गरीव की रसोई गरीब कहां से चार recurve फालतू देगा आप भावनात्मक्च पात नेकरने सप्दי नहीं पोकुल यह मोधि बखतें यह чार रुपे जधा दे जाते हैं अब देखे नहीं को देखे अभी हमारे एक साथी थे जो वैक्तिगत कह रहे थे चार रुपे मैं एक्ष्ञाभद सकता हूँ लेकिन अजन आज टेस्ट के किसान की हाला जाकर के देखो गाउं में जाकर के वो चार पैसे एक्स्टा नहीं दे सकता आज किसान की डीजल के बढ़े हुए सरकार बन जाते हैं पंदरा लाग के जुम्ला कहने वाले लोग आज दुनिया सारे पूरे वारत राज बना लो उससे क्या सरकार दे सुदर गया आज नगली लोट आगया सहर में चला है लोट बदल दिया लोट भी भी चल गली हम चला है लेकिन आहम जनता का नराज हो मेरा जबाब एक ही होगा कि हम चुनाव नहीं सोचते पहली बात अगर चुनाव सोचते तो ना तो हम नोड़वंदी लाते का चुनाव रहता पिर क्यों नहीं दाम बन नहीं देखिए यह यह समाजी कार करता मुझे नहीं लग रहे यह समाजी कार करता नहीं लगते बिल्क अपनी रख रहा हूं मैं जनता का फैसला हमारे सर चल कर बोलेगा जनता की दुख हमें लगती है उसे हम समझते हैं तभी मैं कहने जा रहा हूं कि दाम का बढ़ना और बढ़ा के हमेशा के लिए रख देना दोनों में अंतर होता है अगर दाम बढ़ा है तो उस पर आप ऐसे धर्मेंद प्रदान जी उस दिन आप प्रेस कॉंफरेंस नहीं कि आप मेरी बात मैं आपको बार बार कह रहा हूं आने वाला एक हटा बताएगा कि यह सरकार ने पेट्रोल पे और डिजल पे क्या एक्शन लिए अगला सवाल मेरा सब्सक्राइब कर रहे हैं क्या चार साल तक यह 12 दिनी नहीं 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 यह सुनिए मैं बिल्कुल बाद रखूंगा कुछ ऐसे लोग हमारे भारत में 100 कॉल इंटेलेक्चुल जोपने आप मैं उन्हें बता रहा हूं मैं मैं बता रहा हूं निए आप अगर आप अगर रिकार एक दिन बढां टे ्टों रेट दीन बढाएंगे सबका अधिकार है विरोध को हम स्वागत करते हैं भी जेपी का करिए मेरा करिए सबका करिए इस सवाल पूरसे है आपको ने हमें निप बुरा तब लगता है जब विरोधी हमारी जनता को गुम्रा करते हैं हमें lac तब लगता है कि अधिक देखे सर एसा है यह इस तरह से आप देखे फासी बादी इंकी नितर तो है ताना शाही इस कदर ताना शाही व्यापत है कि यह जंता की आवाज को सुनना में नहीं चाहते हैं और मैं यह कहना चाहता हूं कि देखिए हम जो बात करें विपक्ष के अं देख जिंट्टा की दिमांट है सबीज कि डिमांड है कि इस एंदर कंई इसके इंदर रेट कम हूने चाहिए जब बारा दीन लगातार वढ़ते हैं थो यह धिए रदोटा है किसान को तकलीफ होती है छोटे लोगों कशाना लोगों को तकलीफ होती है हमारे चुझने गया हो जाएगा आप मुझे बता हैं एक हफ्थे के इंदर आप क्या करतेंगे आप एक अव्ड़ेंगे आप चार साल में रहें आप एकाफ्थे क्या कारतेंगे और आपने आपने जो करना था वा कदिया देख रही हैं लोग आपने सहरा देश कहाई के अó porter फिटनिस की बात है वो इसलिए इस समय कर रहे हैं इसलिए इसलिए कर रहे हैं कि पेट्रॉल डीजल जो आज बढ़ गए हैं तो आज आम आदमी क्या करेगा गाड़ी को सेल्फ आफ करेगा और धक्का से लेकर के वो जाएगा इनका संदेश जो है वो यह है आज कैई लोगों फिटनिस ठीक रहेगी तो इस तरीके से अगर यह जब फिटनिस के और इन चीजों पर कहेंगे तो बिल्कुल निंदनी हैं दूतरी बात मैं यह कहना चाहता हूं देश के प्रधान मंत्री और परवर्तमान केंद्र सरकार को कि वह जो वादे उन्होंने 2014 में किये थे 6 महीने की सरकार बची है उस पर कुछ अगर उनको सर्म आती है तो उन पर कुछ काम कर लें अन्य था 2019 में यह जनता आपको बताएगी मैं किसी राजनितिक पार्टी या उसके नहीं सामाजी कारकरता होने के इनाते कह रहा हूं आज उत्तरप्रदेश और अन्य राज्यों की हालत सि अज जंगल राज पैदा है अज जंगल राज पैदा है उत्तरप्रदेश के अंदर अरे एंकाउंटर की बात करने आप खैमत कैसे नहीं है एंकाउंटरों की जाज करा लिजिए से पी आई शार लिए हम देस का किसान जो चाहता है और बड़ी बड़ी बाते करके सिब उसे पूरा करना हम नहीं जानते हम उसे करके दिखाना जानते हैं हम उसे करके दिखाना जानते तब हुझा दूंगा किसान की कंडिशन की बात करते हैं तो हमें ये भी देखना चाहिए कि पूर में सरकार की नीथी और अभी किस सरकार की नीथी के मन्शाख क्या रही मुख्य मंतरी अवाज के ओपर अलू सरे आम फैक्ता है टिमाटर फैक्ता है जब वसलों का उसको कीमत प्याज की आज एक रुपया किलो नहीं मिल रही मुझे मैं पूछना चाहता हूं मैं पूछना चाहता हूं कहा हैं वो सरकार कहा हैं वो सरकार जो एक रुपया किलो आज प्याज की कीमत आप बताईए लागत अरे पेशेंस रखिए भई आपको दुनिया आपको जवाब देंगे लोग आप दे रहे हैं और आपको आगे भी देंगे चिंता ना कीजिए आप आप देखिए न भी आ रहे हैं के राना अब आपके राना में जवाब आने वाला है फूल पूर आप आ रहे हैं भी अभी अभी देंगे लाइन लगी है आपकी आप जनते सुनिये में तो मिनिट आप मुझे आप लीज मुझे बात कर नहीं चीए मैं यह कहना चाहता हूं स इसकी वियरोधी सरकार है रुपार 나온 वि다 करता करें वो केवल सिर्थ उन ही की सपोर्टर सरकार है और उनको लगता ही कि हमारी भी रोदिय इवाकी उनके अलावा कर रहे हैं कैसे समयांगे देश की जनता पेट्रोल डिजन पर मैं यही बोलना चाहूंगा आपने अगर प्यार दिया है तो आपका गुस्ता भी हम सहेंगे और आपको विश्वास दिलाते हैं यह पेट्रो जड़ता का लोगतादर में वोट खिलाफ करके बिल्कुल देश सिर और सिर्फ जो है देश का आम आदमी गड़े की तरफ जा रहा है देश का कोई भला नहीं हो रहा है मैं मोदी जी से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि जुमले बाजी और गहरी निंद्रा त्याग कर हकीकत की दुनिया पर हकीकत पर पहें रखिए आप जमीन पूतरी जनार्द सब कुछ जानती है अब लोकसमाः 219 19 سी भडाएं अगर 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 न्टीए सरकार बेतर काम करएं अगर बेतर काम कर रहें यह सरकार तो फिर चुनाओ के वbn जटा एक बार फिर से मौका देगी और अगर बेतर काम नहीं कर रही है तो फिर यह जंटा जो है उसी त रही लेके ताजा तरीन खबरों के लिए देख तरी टीव एंडे नमस्कार झाल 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 झाल